कोई भी अगर इस हॉस्पिटल में आता है तो ये मैं गारंटी देता हूँ सर चाहे ना दे कि यहाँ से आप बिल्कुल सेटिस्फाई होकर जाओगे।
हाय फ्रेंड्स, आज है हमारे साथ में राजेश कुमार सोनी जी, काफ़ी दूर से हमारे यहाँ आए हुए हैं। इन्होंने दस पंद्रह दिन पहले हमारे यहाँ नोज़ की सर्जरी कराई थी, सेप्टोराइनोप्लास्टी। इनका कॉस्मेटिक का काफ़ी इश्यू था और शुरू में जब हमारे पास में आए थे काफ़ी डरे हुए भी थे। चलिए हम इनसे जानते हैं इनकी जर्नी कैसी रही, क्या इनका एक्सपीरियंस रहा। राजेश जी बताएं आप कैसे आपको लगा, कैसे पता लगा कि आप यहाँ हमें सर्जरी करानी चाहिए और कैसे आपने डिसीजन लिया इतना बड़ा?
हाँ सर, मैं बताता हूँ कि दो हज़ार उन्नीस में जो सर थे उन्होंने गंगानगर में कैंप लगाया था भाटिया धर्मशाला में। उस टाइम मैं सर से मिला था तो सर का जो बिहेव था ना वो एक कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाला था। तो मेरा डर तो उसी टाइम निकल गया कि कोई मेरे इस तरह कोई कॉम्प्लिकेशन आएगी सर्जरी के अंदर। बाकी दूसरा, जब यहाँ हॉस्पिटल में आया मैं तो यहाँ का स्टाफ, उनका बिहेव है उसने आधा मेरे को वैसे ही कॉन्फिडेंस दे दिया। फिर जब आपसे मिला, सुनील सर से मिला, उनकी जो बातें सुनी, वो बातें सुनने के बाद में मतलब कम्प्लीटली जो राइनोप्लास्टी से रिलेटेड जो भी फियर होता है, डर होता है ना, वो कम्प्लीटली निकल गया। और इतनी शानदार मेरी सर्जरी हुई है, मेरे को मतलब इतनी खुशी हो रही है कि एक मैं बहुत ही बेस्ट हॉस्पिटल के अंदर बहुत ही बेस्ट डॉक्टर के अंडर में मैंने ये ट्रीटमेंट कराया है। मैं कम्प्लीटली सेटिस्फाई हूँ। कोई भी अगर इस हॉस्पिटल में आता है तो ये मैं गारंटी देता हूँ सर चाहे ना दे कि यहाँ से आप बिल्कुल सेटिस्फाई होकर जाओगे, क्योंकि यहाँ का जो स्टाफ है वो भी ग्रेट है, सर भी ग्रेट है, इनका बिहेव है वो भी ग्रेट है और जो ट्रीटमेंट है वो कम्प्लीटली ए वन ट्रीटमेंट है। तो मेरा ये मानना है कि यहाँ से ना कोई भी शायद ही कोई ऐसा होगा जो अनसेटिस्फाई हो। मेरे हिसाब से यहाँ से सौ में से सौ जो पेशेंट आते हैं वो सेटिस्फाई होकर ही जाते हैं। तो मेरा मैसेज यही है कि प्लीज राइनोप्लास्टी अगर आपको करानी है या नाक से संबंधित कोई दिक्कत है, गले से संबंधित दिक्कत है, कान से संबंधित दिक्कत है, तो मेरे हिसाब से पूरे जयपुर के अंदर इससे the best hospital नहीं होगा। मैं सबसे पहले पहले इसी हॉस्पिटल के लिए आपको कहूंगा कि अगर आप यहाँ आ गए ना तो दोबारा आपको किसी दूसरे हॉस्पिटल में जाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि जयपुर दूरबीन हॉस्पिटल है वो the best hospital, यहाँ का ट्रीटमेंट the best और यहाँ का स्टाफ the best और यहाँ के डॉक्टर्स का तो कहना ही क्या है। तो मैं यही कहूँगा कि जिसको भी इन ती, तीन चीज़ों से प्रॉब्लम्स है ना, अपने नोज से, ईयर से, थ्रोट से, वो प्लीज जरूर आए, एक बार विजिट जरूर करें। मेरे कहने से, हालांकि मैं पेशेंट हूँ, मैं यहाँ से जा रहा हूँ इतना सेटिस्फाई हो गया कि मैं बता नहीं सकता वास्तव में। यानी मेरा कॉन्फिडेंस है वो ये समझ लो कि सौ से सीधा हजार पे लाया है, वो लाने वाले है ये सर, ये यहाँ का स्टाफ। तो thank you very much Doorbeen hospital, thank you very much Naks hospital. I love this hospital, I like this hospital and I am so happy.
From the sir, from the staff. Thank you so much.
अच्छा, इसमें जैसे आपने सर्जरी जैसे हुई तो सर्जरी जस्ट पहले जैसे बेहोशी से किसी किसी पेशेंट को बहुत डर लगता है, तो आपको फील नहीं हुआ कि यार मेरे को बेहोश कर देंगे तो क्या पता मैं वापस मेरे होश में आऊँगा कि नहीं आऊँगा?
जी नहीं नहीं सर,
और ड्यूरिंग सर्जरी आपको जैसे दर्द और ऑपरेशन के बाद दर्द का क्या रहा? दर्द से भी बहुत सारा फियर रहता है लोगों का।
हाँ नहीं रहता सर, लेकिन मैं ये बता रहा हूँ, सोच तो ये रहता, लेकिन यहाँ पे आने के बाद में जिस तरह मेरे को बेहोश किया, ऑपरेशन के जस्ट बाद में मेरे को होश आ गया, कोई दिक्कत नहीं। मेरी वाइफ थी, वो भी, उसको भी हैरानी हुई कि इतनी जल्दी होश आ गया, अदरवाइज उसकी टेंशन थी कि पता नहीं होश कब आएगा। बट आप मेरे को जब लेके आए वार्ड के अंदर, तो उसी टाइम मैं होश के अंदर था, आराम से बात कर रहा था, तो मेरी वाइफ है वो भी सेटिस्फाई हो गई। दूसरा जो डर था इस तरह का कि बेहोश करने के बाद मैं होश में आऊँगा या ना आऊँगा, वो सब यहाँ आने के बाद मेरा कंप्लीट निकल गया। इसकी वजह यहाँ का स्टाफ और प्लस डॉक्टर्स और उनकी जो क्वालिफिकेशन है वो, उसमें मेरे को पूरा बिलीव था, पूरा फेथ था कि यहाँ के जो डॉक्टर्स है ना वो कम्प्लीटली ए वन काम करेंगे। तो मेरा डर तो सर इस हॉस्पिटल में आते ही निकल गया था कम्प्लीटली।
नाक से सांस अच्छा आ रहा है अब आपको?
सर इतना मतलब मेरे को ऐसा एहसास हो रहा है कि मैं पहली बार सांस ले रहा हूँ ऐसे खुली हवा के अंदर। इधर वाली नोज थी जो उसमें से सांस मेरे को सही ढंग से आता नहीं था, यानी जब ये सांस ले रहा हूँ ना, ऐसी मैंने फीलिंग पहले कभी नहीं की। अभी आपने मेरा प्लस्टर खोला, अब जो सांस ले रहा हूँ ना, मतलब एक अलग एहसास हो रहा है सांस लेने का, मतलब इतना खुल करके कि जैसे पहले इतनी बड़ी पाइप से सांस ले रहा था, अब इतनी बड़ी पाइप हो गई वो, यानी इतना एहसास हो रहा है। सांस ऐसे मीठा मीठा सांस आ रहा है, प्लस खुशी कि ये जो मेरी सेब है इतनी शानदार बनाई है सर, मैं बता नहीं सकता।
अब आपको ये लग रहा होगा कि काश मैं पाँच सात साल पहले ये करा लेता तो ये सुख दुख दर्द और ये सब चीजें नहीं झेलता था।
नहीं सर, मैं पाँच सात साल पहले जुड़ गया था सर। मैं दो हज़ार उन्नीस में सर से मिला था, बट अगले साल कोरोना आ गया था, तो वो पाँच साल निकल गए मेरे।
हम्म
दो हज़ार उन्नीस में भाटिया धर्मशाला में गया, सर से सिर्फ एक बार मिला हूँ, उन्होंने जो बात कही, जिस तरह बिहेव किया, उसी टाइम मैंने सोच लिया कि मैं जयपुर दूरबीन हॉस्पिटल में जो नक्स हॉस्पिटल है उसके अंदर जरूर जाऊंगा और सर से ऑपरेशन कराऊंगा। बट वो टाइम के पाँच साल बाद में लिखा था मेरा, उसकी वजह से अभी हुआ है। अदरवाइज मैं दो हज़ार उन्नीस में कराने वाला था, पर वो कोरोना आ गया, उस वजह से हुआ नहीं। और अब सर से मिलने के बाद में बहुत शानदार काम किया मेरा। तो अभी मैं बाहर एक पेशेंट बैठा था, उनका भी क्या ऑपरेशन मेरे से जस्ट बाद में हुआ था, वो बाहर बैठे हैं अभी।
हम्म
उनसे मैंने पूछा कि यार भाई साहब बहुत शानदार किया, आपके दर्द वगैरह हुआ? मैं बिल्कुल नहीं हुआ। यार मेरे भी नहीं हुआ। कि मैं ये सोच रहा था कि मेरे दर्द होगा या पता नहीं सांस लेने में दिक्कत होगी, क्या यार बिल्कुल एकदम सही हो, आपके साथ हुआ? मैंने कहा मेरे साथ भी नहीं हुआ। तो अभी उनका आप प्लस्तर शायद खोलोगे, वो बाहर बैठे हैं, वो वो भी कम्प्लीटली सेटिस्फाई है।
अभी खोलेंगे देखेंगे।
तो सर काम ही आपका ऐसा है जो मिलने नहीं है।
तो दोस्तों मैं तो यही कहना चाहूँगा कि हमें आ, कोई भी ऑपरेशन से पहले क्या है कि जस्ट ऑपरेशन का नाम सुन के ही नहीं डर जाना चाहिए, एक बार ज़रूर डॉक्टर से मिलना चाहिए कि वाकई कुछ ऐसा पॉसिबल है क्या, जो भी अपने कॉस्मेटिक इश्यूज़ हैं या नेजल ब्लॉकेज का इस तरह से कोई भी इश्यू है। तो कई बार ऑपरेशन के नाम से कई पेरीफेरी में कई आ, कोई भी मिल जाता है, कोई मेडिकल डॉक्टर्स वगैरह, तो भी वो इस तरह से कई बार डर जाते हैं उनकी बात सुन के कि ऑपरेशन होगा तो जाने कैसा होगा क्या नहीं होगा। तो अंडर एनेस्थीसिया किया जाता है, इसमें कोई ऑलमोस्ट पेनलेस ही एक प्रोसीजर होता है और छोटी मोटी कुछ चीज़ें जो आती हैं दर्द वगैरह, वो दवाई गोलियों से क्या है कि वो ठीक हो जाता है। एक बार डॉक्टर से हमें ज़रूर कंसल्ट करके हमारी परेशानी का क्या है कि सॉल्यूशन ज़रूर ढूंढना चाहिए। Thank you.